Student, class second, subject EVS, chapter 11, plants. We are various types of plant in our surrounding. Some plants are big and some are small. Some plants are very small. तो स्टूडेंट्स ये plants का चैप्टर है और हमें इसके बारे इस चैप्टर में plants के बारे में बताया जाएगा। तो आ, हम देखते हैं बहुत सारे हमारे आसपास बहुत से अलग अलग तरह के plants होते हैं। कुछ plants बड़े होते हैं, कुछ प्लांट छोटे होते हैं और कुछ प्लांट बहुत ही छोटे होते हैं। Tree, big plant are known as tree. They stand straight, their branch are wide spread, they uh, they live for several year. They have uh, they have heavy, strong and soil stem. Banyan, mango, peepal, Ashok, neem, etc are trees. तो हम जो बड़े plants होते हैं उनको हम किसके नाम से जानते हैं? उनको हम ट्री के नाम से जानते हैं। और वो स्ट्रेट रहते हैं और उनकी जो इस ब्रांचेज यानी जो उनकी शाखाएं होती हैं वो बड़ी और फैली हुई होती हैं और वो बहुत साल तक सर्वाइव कर सकते हैं, वो बहुत साल तक जीवित रहते हैं। वो हैवी होते हैं, स्ट्रांग होते हैं और जो उनकी स्टीम यानी जो तना होता है वो सॉलिड होता है। जैसे बेनियन है, मैंगो, पीपल, अशोका, नीम, ये काफ़ी सारे इस तरह के ट्रीज हैं। उसके बाद में आता है shrubs. Smaller plants are known as shrubs. Their branches come out from the lower part of the plants. The branches are very close to each other. Their stem in the brown color. Rose, henna, marigold etc are shrubs. जो बहुत ही छोटे plants होते हैं, स्मॉलर plants होते हैं, उनको हम श्रब्स के नाम से जानते हैं। और जो उनकी जो ब्रांचेज होती हैं यानी उनकी जो शाखाएं होती हैं वो पार्ट का लोअर पार्ट होती है, मतलब प्लांट का, सॉरी। और जो उसकी स्टीम्स होती हैं, सॉरी ब्रांचेज होती हैं वो आसपास ही होती हैं, छोटी छोटी, ठीक है। और जो उनकी स्टीम होती है वो किस कलर की होती है? ब्राउन कलर की होती है। और जो उनकी स्टीम होती है वो बारीक होती है, जैसे रोज़ की, हीना की, मैरीगोल्ड ईटीसी बहुत सारे जी श्रब्स हैं। नेक्स्ट आपका आता है herbs. Smaller plants with soft and green stem are called herbs. Herbs live for one or two season. Mint, coriander, spinach, black pepper etc are herbs. जो बहुत ही स्मॉलर plants होते हैं उनकी जो स्टीम होती है वो सॉफ्ट होती है और ग्रीन होती है, जिनको हम हर्ब्स कहते हैं।
जो हर्ब्स होते हैं वो वन और टू ही मतलब सीजन्स के लिए रहते हैं, यानी उनकी जो लाइफ होती है वो केवल वन और टू सीजन ही होती है। जैसे मिंट हो गया यानी पुदीना है, धनिया है, पालक है, ब्लैक पेपर यानी आपकी काली मिर्च है, तो ये सब हर्ब्स होती हैं। और हम हर्ब्स को दूसरे नाम से भी जानते हैं, वो आपको बना बताना चाहती हूँ कि जैसे उनको हम औषधि के जो plants होते हैं, ठीक है, यानी जो हमारे मेडिकल उसमें भी यूज़ होते हैं, उनको हम हर्ब्स कहते हैं। Climber. Some plants can, uh, cannot straight uh, erect, they have weak stem. They need support to uh, stand, uh, stand straight. These plants are called climber. Grapes, money plants, sweet peas, etc are climber. कुछ प्लांट जो कुछ प्लांट होते हैं वो स्ट्रेट नहीं रह सकते हैं, जो उनका स्टीम होता है यानी उनका जो तना होता है वो बहुत ही वीक होता है और उनको सीधा खड़ा रहने के लिए किसी की ज़रूरत होती है। तो इन plants को हम क्या कहते हैं, क्लिम्बर कहते हैं। जैसे जो आपने देखा होगा ग्रेप्स होते हैं, मनी plants होते हैं, तो इनका हम या तो किसी डंडी के सहारे या धागे के सहारे हम इन्हें ऊपर की तरफ ले जाते हैं, तो ये अपने सहारे से नहीं रह सकते, इन्हें किसी न किसी चीज़ की हेल्प होती है। फिर आता है aquatic plants. Some plants grow in water. Such plants are called aquatic plants. Lotus, water lily, etc are aquatic plants. जो एक्वेटिक plants क्या होते हैं वो पानी के अंदर ही ग्रो करते हैं। जैसे आपने देखा है कि लोटस होता है, वाटर लिली होती है, वो क्या होता है वाटर के अंदर ही होती है ना, तो उन जो वाटर के अंदर जो होते हैं plants उनको हम एक्वेटिक plants बोलते हैं। तो स्टूडेंट्स ये आपने देखे हैं, ये कुछ plants हैं और आपको इन plants के बारे में बताया गया है। I hope so you do understand this chapter. Thank you students.